5.5 पारस्थितिक तंत्र में मनुश्य का हस्त छेप Human Intervention in Ecosystem किसी भी पारस्थितिक तंत्र पर मनुश्य कई तरह से प्रभाव डालता है कारवन के चक्रिकरन को ही देखें तो जिवाश्वे इंधनों के अत्यधिक उप्योग से पर्यावरन में कारवन के आकसाइडों की मात्रा बढ़ने लगी है साथ ही हवा में कारवन के कणों की मात्रा भी अधिक हो रही है सोचें, चर्चा करें और नोट करें किन अजयविक घटकों पर मनुश्य का प्रतिकुल प्रभाव पड़ा है किन जैविक घटकों को मनुशे ने प्रभावित किया है धान के खेत के खाद्य जाल का उधारन लें तो मनुशे अपने फाइदे के लिए दूसरे पोशक इस तरके कई जीवों को खत्म कर देता है ऐसा करने पर उस पारिस्थितिक तंत्र पर क्या प्रभाव पड़ेगा यदि धान के खेत की खादिश रिंखला में किसी नई प्रजाती का जीव शामिल हो जाए तो क्या होगा कीट नाशी दवाओं के प्रयोक से यदि हर धान के पोधे में 0.01 मिलिग्राम आर्सेनिक जमा हो जाता है तो 30 धान के पोधों में कितने मिलिग्राम आर्सेनिक जमा होगा अगर हर दिन आप लगभग 30 पोधों से प्राप्त दानों को खाते हैं सोचिए कितना आर्सिनिक आपके शरीर में पहुँचता है हम जानते हैं कि नुकसान पहुचाने वाले कीटों और सुक्ष्म जीवों से बचाने के लिए धान की तरह अन्य फसलों में भी विभिन केट नाशी, कवक नाशी, शाक नाशी आदी दवाओं का उपयोग किया जाता है इन में से कुछ रसाइनों का जल्दी अबघटन हो जाता है किन्तो कुछ लंबे समय तक मिट्टी में पड़े रह जाते हैं जो हानी पहुँचाने वाले जीवों को समाप्त करने के साथ साथ मित्रत जीवों और फसलों को भी नुकसान पहुँचाते हैं कभी-कभी ये फसलों द्वारा अवशोशित होकर उन फसलों को खाने वाले मनुश्यों और पश्वों के शरीर में पहुँच जाते हैं और अनेक रोग भी उत्पन करते हैं। ऐसे कुछ रसायन जब लंबे समय तक मिट्टी में पड़े रह जाते हैं, तब मिट्टी के भौतिक एवं रसायनिक गुणों में परिवर्तन आ सकता है। और फसल उत्पादन कम हो सकता है। ऐसे मिट्टी को फिर से उपजाओ वराना बहुत कठीन होता है। अतहब परियावरण को हानी पहुँचाने वाले कृत्रिम तरीकों एवं रसायनों का उप्योग विशेशग्यों की सलाह से कम से कम किया जाना चाहिए ताकि हमारा परियावरण और हम सुरक्षित रह सकें। कि अन्योधारन के बारे में लिखें। परियावरण को हानी से बचाने में आपकी अपनी भूमी का क्या है लिखें। क्या आप जानते हैं। जलकुम्भी तेजी से बढ़ने वाला एक जलीव पौधा है। समानेता आप इसे आपने आसपास के तालावों और नदियों की उपरी सतर पर फैला हुआ देख सकते हैं। यह विदेश से लाया गया पौधा है जो जलीव पारिसतिक तंत्र के कई जीवों की आवादी पर विपरित प्रभाव डालता है।